नमस्कार, मैं हूँ रेखा पाल और आप देख रहे हैं वाइब्रेंट लाइव न्यूज। अभी दुनिया कोरोना वायरस महामारी से उभरी नहीं है और दक्षिण अफ्रीका की चमगादड़ों के बीच फैलने वाले NeoCov की चेतावनी मिलने लगी है। चीन की Wuhan यूनिवर्सिटी के वैज्ञानिकों ने यह चेतावनी दी है कि इस कोरोना वायरस का स्वरूप अगर और बदला तो यह भविष्य में मानव के लिए खतरा पैदा कर सकता है। दावा किया जा रहा है कि NeoCov नाम का यह नया वायरस दक्षिण अफ्रीका में चमगादड़ों के बीच खोजा गया है और यह संभवतः मानव कोशिकाओं में प्रवेश कर सकता है। यह समाचार रिपोर्ट स्पष्ट रूप से एक चीनी शोध पत्र पर आधारित है, जिसकी अभी समीक्षा की जानी है। अध्ययन से यह पता चलता है कि NeoCov corona virus मर्स से करीबी रूप से जुड़ा है। इस वायरस से फैलने वाली बीमारी की पहली बार पहचान 2012 में सऊदी अरब में की गई थी। चाइनीज एकेडमी ऑफ साइंसेज और Wuhan यूनिवर्सिटी के शोधकर्ताओं ने बताया कि NeoCov दक्षिण अफ्रीका में चमगादड़ों के समूह में पाया गया है और यह इन जंतुओं में विशेष रूप से फैलता है। अनुसंधानकर्ताओं ने इस बात का जिक्र किया है कि अपने मौजूदा स्वरूप में NeoCov मानव को संक्रमित नहीं करता है, लेकिन यदि यह और अधिक परिवर्तित हुआ तो यह शायद नुकसानदेह हो सकता है। NeoCov वायरस की खोज से पहले omicron के नए सब वेरिएंट बी ए टू के भी तेजी से फैलने की खबर सरकारों की टेंशन बढ़ा चुकी है। अब तक omicron के केस दुनिया के सभी महाद्वीपों में मिल चुके हैं। हालांकि अब तक किसी इंसान की NeoCov वायरस से संक्रमित होने की खबर नहीं है। वहीं वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन WHO ने NeoCov को लेकर कहा है कि इस घटना की जानकारी है, लेकिन रिसर्च में वायरस को लेकर और स्टडी किए जाने की जरूरत है ताकि ये पता चले कि इससे इंसानों को खतरा होगा या नहीं। फिलहाल इतना ही। देश विदेश से जुड़ी तमाम खबरें जानने के लिए देखते रहिए वाइब्रेंट लाइव न्यूज, निर्भय सत्य, जनता की आवाज।